पण्डोह में रेन शेटर की मांग के लिए लामबंद होने लगे जनप्रतिनिधि व सामाजिक संगठन। स्थानीय लोगों व जनप्रतिनिधियों ने लगाए विभाग पर काम न करने के आरोप। जो सरकार रेन शेल्टर न बना सके वो बदलनी है। चार विधानसभा क्षेत्रों की संगमस्थली पण्डोह आज भी अपने जिला के मुख्यमंत्री होने पर कई जन सुविधाओं से वंचित है, जिनमें पडोह में सब तहसील, विकासखंड कार्यालय, टेक्निकल कॉलेज, सब्जी मंडी का न होना प्रमुख है। वहीं रेन शेल्टर जैसी हल्की फुल्की मांग भी पूरी न होना भी अब प्रमुख समस्या बनते हुए सामने आ रही है। ये समस्याएं वर्तमान भाजपा सरकार की कारगुजारी पर भी सवालिया निशान बनकर 2022 के विधानसभा चुनावों में बड़े मुद्दे बनेंगे, क्योंकि प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री ठाकुर जयराम की राजनीति पडोह से ही तय होती है और पडोह में ही उनकी चुनावी की रणनीति बनती है। इन मांगों को पडोह पंचायत प्रमुखता से उठाती रही है। इतना ही नहीं, पडोह क्षेत्र की अन्य लगभग 32 पंचायतें, जिनमें सिराज विधानसभा क्षेत्र की पंचायतें भी शामिल है, प्रस्ताव के माध्यम से सरकार व जिला प्रशासन को इन मांगों को प्राथमिकता के आधार पर पूरी करने की मांग उठा रही है। इसके बावजूद भी सरकार और जिला प्रशासन पंचायतों और पंचायत जनप्रतिनिधियों की मांगों पर गौर नहीं फरमा रहा है, जिसके परिणाम भविष्य में सरकार को झेलने पड़ सकते हैं। बताते चले कि पडोह राष्ट्रीय उच्च मार्ग पर स्थित है। अकेले पडोह में ही सत्तर निजी बसें हैं जो समूचे हिमाचल प्रदेश में चलती हैं, जिनमें हजारों लोग सफर करते हैं। पडोह एक ऐसा स्थान है जहां से हर दो मिनट के बाद न केवल हिमाचल प्रदेश के लिए अपितु अंतर्राज्य स्तरीय बसों के माध्यम से लोग प्रदेश और देश के कोने कोने तक आते और जाते हैं, यानी सफर करते हैं। हर दो मिनट के बाद पडोह बस स्टॉप से 10 से 20 सवारियां चढ़ती और उतरती हैं। कॉलेज के लिए बेटियां निरंतर मंडी सुंदर नगर के लिए आती जाती हैं। विशेषकर महिलाएं अपनी सरकारी नौकरी के लिए पडोह में अस्थायी आवास रखने पर अपने कार्यालयों, स्कूलों, पंचायतों के लिए अपनी सेवाएं देने के लिए बस पडोह से ही लेती है। कुल मिलाकर पडोह अत्यंत व्यस्त स्थल है। इसके बावजूद भी इतनी सारी सवारियों के खड़े होने के लिए रेन शेल्टर नहीं है, जो अपने आप में जहां चिंतनीय विषय है, वही सरकार और लोक निर्माण विभाग की कारगुजारी के लिए सवालिया निशान भी है। ग्राम पंचायत पडोह द्वारा लोक निर्माण विभाग को कई बार इस समस्या के समाधान हेतु प्रस्ताव भेजकर आग्रह किया गया है। स्थानीय जन संगठनों ने भी रेन शेल्टर की मांग को प्रमुखता से उठाया है। इतना ही नहीं, विधायक अनिल शर्मा ने रेन शेल्टर निर्माण के लिए पर्याप्त धनराशि देने का पंचायत को सार्वजनिक ऐलान किया है, जिसके चलते लोक निर्माण विभाग के तत्कालीन सहायक अभियंता विनायक द्वारा मौका करते हुए भूमि का चयन तक करना पड़ा था। मगर एकाएक उनके तबादले के बाद ना जाने किस कारण से रेन शेल्टर का मामला एक बार फिर से लटक गया है।
जिससे स्थानीय लोगों में भारी रोष व्याप्त है। युवक मंडल दिल्ली के प्रधान एवं समाजसेवी श्याम लाल ने रेन शेल्टर को पण्डोह की जनता की मांग बताते हुए इसका निर्माण अति शीघ्र करने की मांग की है। स्थानीय पंचायत प्रधान गीता देवी ने बताया कि इन्होंने भी यह मामला कई बार विभाग के अधिकारियों के पास उठाया पर विभाग की तरफ से तालमटोल ही किया गया। इन्होंने मांग की कि रेन शेटर का कार्य जल्द से जल्द पूरा किया जा सके, ताकि आमजनमानस को सुविधा मिल सके। इस संबंध में अधिशासी अभियंता लोक निर्माण विभाग मंडल दो ई धीमान का कहना है कि यह मामला उनके ध्यान में है। जल्द ही वे जगह का चयन करेंगे, तत्पश्चात ही रेन शेल्टर के निर्माण पर वह कुछ कह सकेंगे।
पण्डोह से Aapka Faisla TV के लिए संवाददाता बालक राम की रिपोर्ट।